नमस्कार, आप सभी का Dhara GS में एक बार फिर से स्वागत है। मैं आपका आकाश सर उपस्थित हूं आज आपके सामने एक सब्जेक्ट पर बात करने, जो सब्जेक्ट सामान्य तौर से हर उस व्यापम की भर्तियों में पूछा जाता है जिस भर्ती के माध्यम से आप ऐसे पद पर आते हैं जिस पद पर आने के बाद आप छोटे बच्चे या शिशुओं से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इंटरेक्ट करें। सब्जेक्ट का नाम है child development, child development and pedagogy. Hindi में इसे आप इस नाम से जानते हैं, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र। ठीक, आप लोगों को हालांकि पता है कि हाल ही में व्यापम ने हॉस्टल वार्डन का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। ठीक, और आगामी कुछ समय पर हमें यह भी पता है कि shikshakbharti का भी एग्जाम होने वाला है और इन दोनों ही एग्जाम के लिए ये child development and pedagogy subject बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हॉस्टल वार्डन में आप तुलनात्मक रूप से इसका वेटेज कम देखेंगे, बाल मनोविज्ञान इसमें शामिल किया गया है, लेकिन shikshakbharti, सी टेट, सहायक शिक्षक भर्ती में बहुत ही इंपॉर्टेंट वेटेज होता है इस सब्जेक्ट का। ठीक, तो इस चैप्टर के एक छोटे से टॉपिक को आज हम डिस्कस करेंगे। उस टॉपिक पर जाने से पहले एक जानकारी आप लोगों से साझा करना चाहूंगा। जानकारी क्या है कि Dhara GS हॉस्टल वार्डन का बैच लेकर आ रहा है। कब से? तो तारीख है सात मार्च। समय क्या होगा? सुबह साढ़े सात से साढ़े दस, तीन घंटे का ये बैच चलेगा। जो टीम आपको दिख रही है यही टीम आपको इस बैच में पढ़ाएगी। इस टीम सभी सदस्यों के नाम के नीचे में वो विषय भी अंकित कर दिए गए हैं जो विषय ये डील करेंगे। कुछ भी जानकारी होगी, कोई भी सहायता आपको चाहिए होगी तो आप नीचे दिए गए इस नंबर पर संपर्क करके अपने सभी सवालों के जवाब प्राप्त कर सकते हैं। उसी के साथ अगले सोमवार अर्थात ग्यारह मार्च दो हज़ार चौबीस को ग्यारह बजे सुबह से लेकर दोपहर दो बजे तक shikshakbharti का बैच लाया जा रहा है और इसके रिलेटेड भी अगर आपको कोई सवाल है, कोई सवाल पूछने हैं तो आप संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, चलिए हम अपने टॉपिक पर आते हैं। टॉपिक का नाम है प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट अर्थात विकास के सिद्धांत। जब भी हम सिद्धांत या प्रिंसिपल की बात करते हैं तो देखिए ये कोई नियम नहीं है, लेकिन जब भी प्रिंसिपल या सिद्धांत की बात होती है तो एक रूल आप समझ सकते हैं, एक जनरल पैटर्न समझ सकते हैं। आप ऐसा समझ सकते हैं कि एक लंबे समय तक चली आ रही परंपरा या पैटर्न को देखकर एक नियम के तौर पर निष्कर्ष जब निकाल दिया जाता है तो उसे प्रिंसिपल या सिद्धांत कहा जाता है। अब टॉपिक में क्या लिखा हुआ है, हेडिंग क्या लिखा हुआ है, विकास के सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट, अर्थात छोटे शिशुओं के विकास की कहानी देखकर, इनके सफर जर्नी को देखकर अगर एक समान तौर पर यूनिवर्सल पैटर्न दिखा तो उस पैटर्न को मान लिया गया कि इसी तरीके से क्या होगा, डेवलपमेंट की प्रक्रिया आगे बढ़ती है और उसे ही क्या माना गया, प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट या फिर विकास के सिद्धांत। विकास से रिलेटेड ये कुछ रूल्स हैं, कुछ नॉर्म्स हैं जो सामान्य तौर पर खंडित नहीं किए जा सकते। जैसे कि सबसे पहला पॉइंट आप देख रहे हैं, डेवलपमेंट इज कंटिन्यूअस। अब यहां पर मैंने आपको लगभग आठ पॉइंट लिखकर दिखा दिए हैं। इन सभी आठ पॉइंट को हम थोड़ा सा विस्तार पूर्वक डिस्कस करेंगे, लेकिन थोड़ा सा हम रीड कर लें और रीड करने के बाद हम समझेंगे। डेवलपमेंट इज कंटिन्यूअस अर्थात विकास एक सतत प्रक्रिया है, हमेशा ये विकास चलता ही रहेगा जब तक जन्म के बाद मृत्यु ना प्राप्त हो जाए, अंतिम क्षण ना आ जाए, तब तक विकास होता ही रहता है। एक प्रोसेस है, कंटिन्यूअस प्रोसेस है, यह पहला पॉइंट कह रहा है। और डिटेल में आगे समझेंगे। विकास एक निश्चित क्रमिक प्रक्रिया है, एक सीक्वेंस फॉलो करते हुए ही विकास आगे बढ़ता है या विकास आता है। विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर बढ़ता है। तीसरा पॉइंट, जनरलाइज्ड फॉर्मेट से एक स्पेसिफिक फॉर्मेट का रूप धारण करता है और सभी के लिए विकास की दर भिन्न होती है। Rate of development is different for person to person, क्योंकि अलग-अलग कारक होते हैं। एक समान दिन, एक समान तारीख को जन्म लिया बच्चा, दो अलग-अलग बच्चे अलग-अलग कारकों में जीवन जीने के कारण इनके विकास का जो दर है वो अलग-अलग हो सकता है। डिटेल में समझेंगे। Growth and development is product of both heredity and environment. जो ग्रोथ और डेवलपमेंट है अर्थात वृद्धि और विकास है, वो अनुवांशिकता एवं वातावरण का गुणक है, गुणन है, मल्टीप्लिकेशन है। इसका अर्थ यह है कि जो भी विकास होगा वो जेनेटिक, हेरिडिटी या फिर बाहरी वातावरण, internal and out external, internal और एक्सटर्नल फैक्टर्स का एक रिजल्टेंट है डेवलपमेंट एंड ग्रोथ। छठवां पॉइंट कहता है कि डेवलपमेंट प्रेडिक्टेबल है, लगभग पता होता है कि अब शिशु जो है वो करवट लेने वाला है, अब शिशु जो है पैरों में खड़ा होने वाला है, कुछ दिनों बाद शिशु जो है दौड़ने लगेगा, अर्थात आप उसे प्रेडिक्ट कर सकते हैं। अनुमान की बात की जा रही है, आप भविष्यवाणी नहीं कर सकते। कहने का अर्थ यह है कि आप सिर्फ ऐसा अनुमान लगा सकते हैं कि भाई आने वाले दो चार महीनों के बाद शिशु जो है अब अच्छे से चलने लगेगा, लेकिन अब चार महीने के एग्जैक्टली तारीख के बाद वो नहीं चल पाएगा। तो फिर आप क्या कहेंगे कि पूरा क्या गलत हो गया? नहीं, गलत नहीं हुआ, आपने अनुमान लिया था, अनुमान माना था, exactly to the point to the date वो चीजें हो सकती है, आपको लागू होता हुआ ना दिखे। All types of development are interrelated. अब जैसे कि हम देखते हैं कि विकास के अलग-अलग आयाम हैं, जैसे कि सबसे पहला तो है शारीरिक विकास, फिर होता है बौद्धिक विकास जिसे आप कॉग्निटिव डेवलपमेंट कहते हैं, फिर होता है सामाजिक विकास जिसके तहत एक छोटा शिशु समाज के अन्य लोगों से इंटरेक्ट करना सीखता है, और फिर उसके बाद आता है इमोशनल डेवलपमेंट। तो ये चार अलग-अलग आयाम हैं और ये सब आपस में जुड़े होते हैं, ये सातवां पॉइंट कहता है। आठवां पॉइंट क्या कह रहा है?
कि early development is more critical, प्रारंभिक विकास अधिक संवेदनशील है, जो कि बिल्कुल सही बात है। किसी भी एक छोटे शिशु के विकास के एकदम अर्ली स्टेज में, जब वो छोटा सा बच्चा है, बाल्य अवस्था पर है या किशोर अवस्था पर भी है, उस समय इसके साथ जैसा वातावरण मिलेगा, जैसे इस वातावरण का ये अनुभव करेगा और उसकी वजह से जो इसके विकास की कहानी में अंतर आएगा वो जीवन पर्यंत तक चला रहेगा। उदाहरण के तौर पर अगर किसी छोटे शिशु को शुरुआती समय पर आप पौष्टिक आहार ना दें और एक पर्टिकुलर टाइम के आने के बाद आप उसको खूब सारा पौष्टिक आहार देने लगेंगे, फिर भी वो शुरुआती स्तर पर जो कमी उसके शरीर पर आ गई है वो कमी को आप दूर नहीं कर सकते। इसीलिए क्या कहा गया, early development is more critical. चलिए अब बारी बारी से इसी आठ पॉइंट को थोड़ा सा दो दो लाइन में समझते हैं। अब जैसा सबसे पहला पॉइंट यहां पर क्या लिखा हुआ है कि डेवलपमेंट इज कंटिन्यूअस, विकास एक सतत प्रक्रिया है। तो अगर आप बेसिक समझ में देखें तो देखिए यहां पर आपको दिख रहा है क्या, एक छोटा शिशु जन्म ले रहा है, फिर वो खिलौना खेलने की उम्र में आता है, फिर उसके बाद वो थोड़ा सा बड़ा होगा, अर्ली चाइल्डहुड पर आएगा, फिर उसके बाद ये ग्राउंड पर खेलेगा, पढ़ने लिखने जाएगा, कॉलेज की डिग्री लेगा, फिर उसके बाद किसी प्रोफेशन में आएगा, फिर उसके बाद खूब पैसा कमा रहा है, फिर वो वृद्ध हो जाएगा, अतिवृद्ध हो जाएगा और एक दिन वो क्या होगा, इस दुनिया को छोड़कर चला जाएगा। कहने का अर्थ यह है कि एक छोटा शिशु अर्थात जन्म से लेकर मृत्यु तक विकास होता ही रहता है अलग अलग आयाम में। अब यहां पर जो आप इमेज देख रहे हैं, इस इमेज में आपको जो आयाम दिख रहा है वो कैसा आयाम दिख रहा है, यहां पर आप देख रहे हैं कि एक फिजिकल डेवलपमेंट आपको दिख रहा है, शारीरिक विकास आपको दिख रहा है। फिर उसके बाद आप देख रहे हैं कि ये छोटा बच्चा आगे बढ़ते बढ़ते फिर एक डिग्री होल्डर व्यक्ति बन जा रहा है, अर्थात शारीरिक विकास के साथ साथ में आप बौद्धिक या फिर कॉग्निटिव डेवलपमेंट भी देख रहे हैं, या फिर आप इसे क्या कह सकते हैं, मानसिक विकास भी देख रहे हैं। और ठीक इसी तरह से जब वो आगे बढ़ता है, पैसा वगैरह कमाता है, तब आप क्या देखेंगे कि उसका क्या विकास हो रहा है, तो वो समाज में किस तरह से रह रहा है, तो सामाजिक विकास आप इसका देखेंगे। और साथ ही साथ एक अगला आयाम होता है जिसे थोड़ी देर पहले मैंने बताया, इमोशनल या सापेक्षिक डेवलपमेंट, वो भी आप देखेंगे। तो ये जो आप चार अलग अलग आयाम देख रहे हैं, ये चार अलग अलग जो आप डोमेन देख रहे हैं डेवलपमेंट के, ये चारों डोमेन ऐसा होते हैं कि हमेशा चलते ही रहते हैं, ये रुकने वाली प्रक्रिया नहीं है। रुकने वाली प्रक्रिया वृद्धि में होती है, ग्रोथ में होती है। आप ग्रोथ को ऐसा कह सकते हैं कि एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में इस छोटे शिशु का हाइट अब नहीं बढ़ेगा, अर्थात ऐसी ऐसी सकारात्मक परिवर्तन जिसे मापा जा सके, जिसे मेजर किया जा सके, उसे आप वृद्धि कहते हैं, और वो एक पर्टिकुलर टाइम के बाद रुक सकता है। लेकिन जब आप विकास की बात करते हैं तो विकास कभी नहीं रुकता। ये एक प्रोसेस है, एक प्रक्रिया है जो जीवन पर्यंत चलता ही रहता है। चलिए दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट आप यहां पर क्या देख रहे हैं कि डेवलपमेंट इज सीक्वेंशियल ऑर्डरली, विकास एक निश्चित क्रमिक प्रक्रिया है। जैसा कि मैंने क्या कहा कि डेवलपमेंट होगा, सतत चलता रहेगा, ये तो तय बात है, लेकिन इस डेवलपमेंट में आप एक सीक्वेंस देखेंगे। क्या देखेंगे? एक क्रमिक प्रक्रिया के तौर पर आप इसे देखेंगे कि एक रूल है, एक नॉर्म्स है, उसको आप धूमिल होता हुआ नहीं देखेंगे। जैसे कि सरल भाषा में मैं कह दूं तो आप क्या देख रहे हैं, एक छोटा शिशु है, उसके बाद थोड़ा सा बाल्यावस्था वाला शिशु बना, ऐसे ही इसका हाइट और बढ़ता जाएगा, शिशु की उम्र बढ़ते बढ़ते एक ऐसा समय आएगा कि वह युवा हो जाएगा और युवा होने के बाद फिर वो वृद्ध हो जाएगा। आप कभी ऐसा नहीं देखेंगे कि एक छोटा शिशु था, फिर अचानक से वो क्या हो गया, वृद्ध हो गया, और वृद्ध होने के बाद फिर वो क्या हो गया, युवा हो गया, फिर युवा होने के बाद वो फिर बाल्यावस्था में चला गया। ऐसे आप उटपटांग, उल्टा पुल्टा, आगे का पीछे का टाइप का सीक्वेंस नहीं देखेंगे। तो ये जो डेवलपमेंट प्रक्रिया है, उस डेवलपमेंट प्रक्रिया के साथ आप क्या देखेंगे कि एक फिक्स सीक्वेंस ऑर्डर आगे बढ़ता रहेगा। ये दूसरा सिद्धांत है विकास का। चलिए आगे बढ़ता हूं। तीसरा point, development proceeds from general to specific, विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर बढ़ता है। इस एग्जाम्पल से ही आपको समझाने का प्रयास करता हूं। आप क्या देखते हैं कि शुरुआती दिनों में ये देखो, ये छोटा सा बालक है। अब इस बालक की आप खुशी देखिए कि ये खुश क्यों है इतना, क्योंकि इसने अपने पूरे मुंह में खाना को पोंछ लिया है, अपने सर को भी इसने जो है खाना खिलाया है थोड़ा बहुत, पूरा प्लेट में इसने खाना को इधर बिखर दिया है। कहने का अर्थ यह है कि आपने देखा भी होगा छोटे शिशु जब भोजन शुरुआती दौर में पकड़ते हैं तो पूरे मुट्ठी से ऐसे चावल पकड़ लेते हैं और पूरे मुट्ठी से अपने चेहरे में लगा देते हैं। तो ये जो आप देख रहे हैं क्या है कि ये कुछ काम करना सीख रहा है, ये डेवलप हो रहा है, ये छोटा शिशु का विकास हो रहा है, लेकिन अभी ये स्पेसिफिक नहीं है। विकास हुआ, इसको इतनी समझ में बात आ गई कि मुझे भूख लगी है तो मुझे भोजन खाना है, लेकिन इस भोजन को कैसे खाया जाए, खाने का सही तरीका क्या होता है, प्रक्रिया क्या होता है, उसे नहीं पता। तो बहुत ही सामान्य सा तरीका ये अपनाएगा कि कैसे भी बस उसको अपने हाथ से पकड़ूं और कैसे भी अपने मुंह तक लेकर आ जाऊं। अब कहां पूछा रहा है उससे उसको लेना देना नहीं है। तो ये हो गया क्या, एक सामान्य अप्रोच। लेकिन विकास क्या कहता है कि इस सामान्य से सामान्य से विशिष्ट तक की कहानी होती है ये विकास। जैसे कि एक टाइम के आने के बाद देखिए कितना बढ़िया इसने, इस छोटे बच्चे ने कांटा में बढ़िया ऐसे फल को घुसाकर अब वो खा रहा है। उसे पता है कि पूरा हाथ नहीं लगेगा भाई, बस दो चार उंगली में काम हो जाएगा, पूरे छितराने की जरूरत नहीं है, चुपचाप से प्लेट में ऐसे सजा कर रखो, दो उंगलियों के इस्तेमाल से कांटा डालो और फिर उसके बाद खा लो, पूरे मुंह में पोतने की जरूरत नहीं है। तो ये क्या हुआ, जनरल से विशिष्ट, जन, सामान्य से विशिष्ट, जनरल से स्पेसिफिक का दौर हुआ। ये यहां से यहां आना ही क्या है, विकास है। आपने देखा भी होगा कि जब आप और हम छोटे बच्चे थे, हम कभी किसी मेला वगैरह घूमने जाते थे, साथ में माता पिता होते थे, तो हम दुकान में रंग बिरंगे खिलौने देख के एकदम पगला जाते थे। हमको क्या लगता था कि भाई ये कैसे भी खिलौना हमको मिल जाए, हम जिद करते थे और हमारे जिद को अगर पूरा नहीं किया जाता था तो हम खूब जोर से भोकार मार के रोते थे, जमीन में लौट जाते थे, कपड़ा गंदा कर लेते थे, पूरा माहौल बना देते थे। अर्थात इमोशनल एक्सप्रेशन जब हमारा हो रहा है, जब हम इमोशंस अपने निकाल रहे हैं, तो हमें दुख हुआ, हमें पीड़ा हुई, पीड़ा होने पे हमको ये पता है कि अब वो दुख निकलेगा, एक्सप्रेस होगा, लेकिन उस एक्सप्रेशन का जो तरीका है वो बहुत क्या है, सामान्य है, जमीन में लौट गए। लेकिन आज क्या हमें दुख नहीं होता? आज हमें दुख होता है, पीड़ा भी होती है, लेकिन अब इस तरह से जमीन में लोट लोट कर नहीं रोते, थोड़ा स्पेसिफिक हो जाते हैं। आंख में दो बूंद चला आया, हल्के से हाथ से ऐसे उंगली से पोंछ लिया और किसी को पता भी नहीं चला कि हम रोकर आगे बढ़ चुके हैं। तो ये हो गया इमोशंस के एक्सप्रेस करने का बहुत ही सामान्य तरीका, और ये हो गया क्या, फाइन तरीका, स्पेसिफिक तरीका। तो विकास किसी भी शिशु का सामान्य से, जनरल से एक स्पेसिफिक एरिया की तरफ आगे बढ़ता है। यह है अगला प्रिंसिपल, अगला सिद्धांत। चलिए अब बात यहां पर क्या करते हैं, अगला पॉइंट का, rate of development varies from person to person. सभी के लिए विकास की दर भिन्न होती है। आप ऐसा देखेंगे कि कोई भी एक व्यक्ति किसी एक दिन जन्म लेता है, दो व्यक्ति किसी एक दिन जन्म लेते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम किसी ऐसे देश की बात करते हैं, किसी अंडर डेवलप्ड कंट्री की हम बात करते हैं, अल्प विकसित देश की, और किसी डेवलप्ड कंट्रीज की हम बात करते हैं। अब इस दोनों ही देशों में मान लो किसी एक्स डेट को कोई शिशु जन्म लिया, यहां पर शिशु ए जन्म लिया और यहां पर शिशु बी जन्म लिया। अब आप क्या देखेंगे कि ये दोनों एक ही दिन जन्म ले रहे हैं, लेकिन हो सकता है कि ये जहां पर बी वाला व्यक्ति दिख रहा है आपको, वो ज्यादा डेवलप कर जाए, ए वाला व्यक्ति आपको दिखेगा कि उसका डेवलपमेंट उतना अच्छा तेजी से आगे नहीं बढ़ा। अर्थात क्या है कि डेवलपमेंट होगा ये तय बात है, डेवलपमेंट एक निरंतर प्रक्रिया है, ये तय बात है। डेवलपमेंट एक सीक्वेंस फॉलो करेगा, ये भी तय बात है। लेकिन दो व्यक्तियों के बीच में डेवलपमेंट का जो दर है, रेट है, वो एक जैसा हो वो जरूरी नहीं है, क्योंकि ये जो विकास है, जो डेवलपमेंट है, वो बहुत सारे कारकों पर निर्भर करता है। कैसे कारकों पर? पहले तो उसकी अनुवांशिकता, उसका इंटरनल फॉर्मेशन कैसा है, स्ट्रक्चर कैसा है, और दूसरा बाहर का वातावरण अर्थात इसका एक्सटर्नल फॉर्मेशन कैसा है। तो कई बार हम ऐसा देखते हैं कि मान लो यहां पर हम कांस्टेंट बना लें कि अनुवांशिकता इनकी एक समान है, लेकिन जब आप डेवलप कंट्रीज के वातावरण की बात करेंगे तो उस शिशु के विकास के ज्यादा अनुकूल वातावरण आपको दिखेगा, किसकी तुलना में? अंडर डेवलप्ड कंट्रीज की तुलना में। और इस कारण से आपको यहां पर क्या दिखेगा कि डेवलप्ड कंट्रीज में कंपैरेटिवली काफी तेज गति से एक शिशु विकसित हो रहा है। ऐसा कोई नियम नहीं है। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि डेवलप्ड कंट्रीज में जन्म लिया हुआ शिशु का इंटरनल फॉर्मेट अर्थात हेरिडिटी, अनुवांशिकता कमजोर है और अंडर डेवलप्ड वाले का अच्छा है, तो कम वातावरण या खराब वातावरण होने के बावजूद ये अंडर डेवलप्ड वाले कंट्रीज का शिशु काफी तेज गति से आगे बढ़ सकता है क्योंकि इसका इंटरनल फॉर्मेट अच्छा है। अर्थात इसी पॉइंट को मैं किस तरह से समझाना चाहता हूं कि जब भी हम डेवलपमेंट की बात करते हैं, जब भी हम विकास की बात करते हैं, तो ये जो डेवलपमेंट है किसी भी शिशु का, उसके इंटरनल स्ट्रक्चर, उसके आंतरिक संरचना और साथ ही साथ उसके एक्सटर्नल स्ट्रक्चर दोनों पर निर्भर करता है। एक्चुअल में ये समेशन नहीं है, ये क्या है? मल्टीप्लिकेशन है। इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों ही स्ट्रक्चर पर डेवलपमेंट निर्भर करता है। जैसे कि जब हम इंटरनल की बात करते हैं तो ये क्या हो जाएगा? हेरिडिटी या अनुवांशिकता। और जब हम एक्सटर्नल की बात करते हैं तो शिशु किस वातावरण पर जी रहा है। इन दोनों का जो रिजल्टेंट है, इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन का जो रिजल्टेंट है, उसे ही हम क्या कहते हैं? विकास कहते हैं और डेवलपमेंट कहते हैं। तो जो कि मैंने आपको पिछले स्लाइड में समझाया क्या कि अंडर डेवलप्ड कंट्रीज और डेवलप्ड कंट्रीज में क्या स्थिति है, तो पहले मैंने आपको केस वन बता दिया। केस वन में मैंने क्या कहा कि शिशु ए सॉरी शिशु बी ज्यादा विकसित होगा। डेवलप्ड कंट्रीज में कौन है भाई? शिशु बी ज्यादा डेवलप हो जाएगा अगर बी और ए का जो अनुवांशिकता है वो सेम है। तो क्यों बी ज्यादा डेवलप होगा अगर इस इंटरनल स्ट्रक्चर में दोनों सेम है? ऐसा इसलिए क्योंकि बी जिस वातावरण पर रहता है, जिस देश में रहता है, वो डेवलप्ड है, वहां पर सभी प्रकार की सुविधाएं हैं, स्वास्थ्य को लेकर, शिक्षा को लेकर, सामाजिक स्थिति सब बेहतर है, और इस तरह से बी वाला वातावरण काफी अच्छा होगा, तो यहां पर बी वाला बच्चा ज्यादा आगे बढ़ेगा। मान लो केस टू के बारे में मैंने क्या बताया कि दोनों ही, दोनों ही मान लो समान वातावरण पर जन्म ले रहे हैं, ठीक है, समान वातावरण में मान लो जन्म ले रहे हैं या वातावरण अलग भी है, लेकिन अगर ए वाला ज्यादा स्ट्रांग है अनुवांशिक या इंटरनल फॉर्मेट में, तो विकास किसका होगा? ए का होगा। कहने का अर्थ फिर से वही है कि अनुवांशिकता और वातावरण पर निर्भर करता है ये डेवलपमेंट, और ये सभी पर अलग-अलग तरीके से अलग-अलग स्पीड से अप्लाई होता है। चलिए फिर उसके बाद अगला पॉइंट है कि डेवलपमेंट इज प्रेडिक्टेबल, विकास का पूर्व अनुमान किया जा सकता है। क्या लिखा हुआ है? अनुमान, अर्थात क्या किया जा सकता है, आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ऐसा होगा, लेकिन कोई आप ऐसा नियम नहीं सिद्ध कर सकते। जैसे फॉर एग्जांपल आप नॉर्मली ऐसा समझ, मतलब आप ऐसा मानेंगे कि कोई एक छोटा शिशु जो है वो मान लो थोड़ा शरारती टाइप का है और आप ऐसा देख रहे हैं कि वो बहुत शरारत कर रहा है, इधर उधर दौड़ रहा है, भाग रहा है, कभी इसके पीछे कभी इसके पीछे, कभी इसके ऊपर कूद रहा है, कभी उसका बाल खींच रहा है, तो आप ऐसा अनुमान लगा सकते हैं कि इतनी बदमाशी कर रहा है, कहीं ये गिर ना जाए, कहीं से चोट लग ना जाए। लेकिन क्या उसे चोट लगेगी, ये कोई फिक्स्ड बात है? नहीं, लेकिन अनुमान है कि हाँ भाई इसको चोट लग सकती है। और उसके बाद ये भी अनुमान है कि एक बार जब इसे चोट लग जाएगा तो हो सकता है कि ये दोबारा सीख जाए कि इतना, इतना मतलब उद्दंडता नहीं करनी चाहिए, हो सकता है कि ना भी सीखें। तो आप डेवलपमेंट की इस पूरी कहानी का प्रेडिक्शन कर सकते हैं, अनुमान लगा सकते हैं। आप कोई ऐसी आकाशवाणी नहीं कर सकते कि ऐसा ही होगा कि अब इसके बाद ये होता है, उसके बाद ये होता है, इतने साल में बच्चे का दांत पुराना वाला दूध का दांत टूट जाता है, फिर उसके बाद नया दांत आ जाता है, इतने महीने में बच्चा बोलने लगता है, इतने दिनों में बच्चा चलने लगता है, इतने एज में आने के बाद इतना पढ़ने लगता है, उसको पढ़ाई में ये सारी चीज समझ में आने लगती है। ये सारी चीजें क्या है, एक एक्सपेक्टेशन है, एक एस्टिमेशन है, एक्सपेक्टेशन नहीं, एक एस्टिमेशन है कि ऐसा होता है, बट वो फिक्स्ड नहीं है। आप प्रेडिक्ट तो कर सकते हैं, अनुमान तो लगा सकते हैं, लेकिन देखो जैसे आपको पता है कि ये ऐसा है, फिर दोनों पैर में आ जाएगा, फिर उसके बाद बड़े रूप में दोनों पैर में आ जाएगा, फिर उसके बाद ऐसे ही बड़े बड़े रूप में आने लगेगा। बात समझ गए? चलिए फिर उसके बाद क्या लिखा हुआ है, ये अगला पॉइंट कि all types of development are interrelated, विकास के सभी आयाम संबंधित है। अब जैसे मैंने आपको शुरुआत में क्या कहा कि विकास के सभी आयाम क्या है, तो पहला हमने क्या कहा, बायोलॉजिकल, जिसे आप क्या कह सकते हैं, शारीरिक, एक मिनट, आप क्या कह सकते हैं इसे, बायोलॉजिकल। फिर उसके बाद मैंने क्या कहा, कॉग्निटिव, तो ये आप कह सकते हैं संज्ञानात्मक, आप इसे मानसिक वृद्धि या मानसिक आयाम भी कह सकते हैं। फिर उसके बाद है सामाजिक, और उसके बाद फिर है सांवेक्षिक, सांवेक्षिक अर्थात इमोशनल। तो ये आपस में कनेक्टेड होते हैं, सब ऐसा अलग से नहीं बढ़ रहा होता है। उदाहरण के तौर पर, ठीक, उदाहरण के तौर पर आप क्या देखेंगे कि अगर आपने ऐसा सुना भी होगा ना, स्वस्थ तन में स्वस्थ मन का निवास होता है, ऐसा आपने सुना भी होगा। तो आप ऐसा देखेंगे कि कोई एक बच्चा जब फिजिकली, फिजिकली क्या होगा, हेल्दी होगा, स्ट्रांग होगा, तब उसमें एक स्वस्थ मन का निवास होगा, अर्थात वो बौद्धिक रूप से भी मजबूत होगा। जनरली ऐसा देखा जाता है कि कई बार ऐसा कोई सिद्ध नहीं है, ठीक, कि कई बार फिजिकली वीक होने के कारण बौद्धिक रूप से भी डेवलपमेंट उतनी तेज गति से आगे नहीं बढ़ पाती। फिर उसके बाद आप देखेंगे कि अगर किसी व्यक्ति का मानसिक विकास थोड़ा सा कम हुआ है तो सामाजिक विकास में भी थोड़ी सी कमी आ सकती है, थोड़ा सा उसमें वीकनेस आ सकता है। सामाजिक विकास अर्थात कौन सा आयाम होगा कि कोई एक छोटा शिशु अपने इर्द गिर्द अन्य शिशुओं से, बड़ों से या किसी भी अन्य व्यक्तियों से किस तरह से इंटरेक्ट करता है, व्यवहार करता है, बात करता है, ये क्या होगा उसका सामाजिक आयाम विकास का। फिर उसके बाद है इमोशनल, जैसे कि यहां पर एक मिनट, यहां पर ये आखिरी पॉइंट में इसे समझने का प्रयास करते हैं। तो ये पॉइंट तो आप ये समझिए, इसी पॉइंट को ज्यादा क्लियर और फाइन तरीके से अगले वाले पॉइंट में समझा देता हूं। सब एक दूसरे से कनेक्टेड ही है पॉइंट्स, ज्यादा लोड नहीं लेने का। जैसा कि मैंने क्या कहा, इस पॉइंट को और सातवें पॉइंट से हम जोड़ रहे हैं। यहां पर लिखा हुआ है early development is more critical, प्रारंभिक विकास अधिक संवेदनशील है। तो आप यहां पर देख रहे हैं कि इन्हें कुछ, इस बच्चे को कुछ दवाई पिलाई जा रही है ताकि वो शारीरिक रूप से क्या हो, मजबूत हो, स्ट्रांग हो। फिर उसके बाद आप देख रहे हैं कि उस छोटे शिशु का विकास कैसे हो रहा है। अगर वो हेल्दी है तो अब उसके पास कंसंट्रेशन करने का, तर्क लगाने का, सोचने का, उसका स्किल बढ़ने का संभावना ज्यादा है। क्या अर्थात हुआ कि इस पर निर्भर कर रहा है कौन सा, मानसिक विकास। इस मानसिक विकास होने के कारण उससे समझ में आएगा कि समाज में जो अन्य लोग हैं उनसे मुझे कैसे रहना है, कैसे उनके अभाव से मेरा जीवन आगे नहीं चल पाएगा, कैसे उनके साथ से सब सबके साथ से सबका विकास होना तय होता है। एक दूसरे की सहायता करना, एक दूसरे का साथ देना, एक दूसरे के लिए काम करना, ये सारी चीजें क्या होगा वो सीख पाएगा अगर वो हेल्दी और मेंटल वे में, फिजिकली और मेंटल वे में हेल्दी होगा, तो ऐसी संभावना बढ़ जाती है कि उसका सोशल एस्पेक्ट भी बढ़िया होगा। और ये सारी चीजें, ये सारी चीजें आपस में कनेक्टेड हैं पिछले पॉइंट की तुलना में। जैसे आप एक छोटे से बच्चे को देख रहे हो, इसके चेहरे की खुशी देखकर ये आपको समझ में आ रही होगी कि अपने पेरेंट्स के द्वारा किए गए इस स्नेह से इसको कितना आनंद आ रहा है, कितना मजा आ रहा है। अर्थात वो इमोशनली भी काफी क्या हो रहा है, स्ट्रेंथन हो रहा है, मजबूत हो रहा है। तो चाहे शारीरिक विकास हो, मानसिक विकास हो, सामाजिक विकास हो या इमोशनल विकास हो, ये सभी प्रकार के विकास आपस में एक दूसरे से जुड़े होते हैं, इंटर रिलेटेड होते हैं। इन सभी में से कोई सा भी अगर गड़बड़ हो जाता है तो बाकियों में भी उसका प्रभाव दिखता है। मान लो छोटे से उम्र में कुछ अप्रिय घटना घट जाए, इमोशनल डैमेज हो जाए किसी एक छोटे से बच्चे का, तो ट्रॉमा के तौर पर उसके बुद्धि में वो बात रह जाती है, जिसकी वजह से उसका मानसिक विकास हो सकता है कुछ गलत तरीके का हो जाए या विकसित ना हो पाए। मानसिक विकास अच्छे स्तर पर ना ही हो पाने के कारण समाज में वो अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पाता है। कई बार ऐसा हमने देखा भी है कि किसी ट्रॉमा की वजह से वही समाज की मुख्य धारा का हिस्सा ही नहीं बन पाता है, उसे सारी चीजें एडजस्ट करने में बहुत दिक्कत होने लगती है। तो यही बात मैं बार-बार समझा रहा हूं एज पर प्रीवियस पॉइंट कि ये जो सभी प्रकार के डेवलपमेंट है आपस में जुड़े हुए हैं, इंटर रिलेटेड हैं, एक का प्रभाव दूसरे पर पड़ना निश्चित होता है। कहीं पर भी एक दिक्कत आएगी तो दूसरे में भी वो दिक्कत जाने की संभावना बहुत प्रबल हो जाती है। और उसके बाद तो ये अगला पॉइंट आप देख ही रहे हैं कि early development is more critical important. जैसे कि किसी एक छोटे शिशु को आप शुरुआती दौर पर कोई दवाई वैक्सीन ना पिलाएं और उसके शरीर में कुछ बीमारी हो जाए और बड़ा होने के बाद आप उसको खूब बादाम पिस्ता खूब पौष्टिक आहार खिला रहे हैं, तो क्या उसके विकास या जो कमी रह गई है वो दूर हो जाएगी? क्या वो कंपनसेट हो जाएगा? नहीं होगा। अर्थात शुरुआती दौर का जो विकास होता है वो अधिक संवेदनशील होता है। अगर उस समय उसे वो जरूरी चीजें नहीं मिली तो आगे आप कितनी भी व्यवस्था कर दो उसका निराकरण आप नहीं कर पाएंगे। ठीक, बचपन में कोई ट्रॉमा हो जाए आप उसके पूरे जीवन में वो बात चिपक जाती है। तो इसलिए जो कहा जाता है ना कि छोटे शिशुओं के साथ बहुत ही बारीकी से हमें ट्रीट करना चाहिए, बहुत बारीकी से उनके सामने शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि वो जिस उम्र में हैं अभी उनका बहुत ही फास्ट ग्रोथ चल रहा है, अभी बहुत तेज, बहुत ही तेज और फास्ट वे में वो चीजों को ऑब्जर्व कर रहे होते हैं, ऑब्जर्व कर रहे होते हैं, लर्न कर रहे होते हैं। और उस दौर पर उनके सामने आप कोई भी अच्छी चीजें अगर करेंगे, कोई भी अच्छी चीजें बोलेंगे, कोई भी अच्छा उदाहरण प्रस्तुत करेंगे, तो उसे उस एज में वो एक्सेप्ट कर लेता है और फिर उसके बाद जीवन भर उसके एटीट्यूड में, उसके व्यक्तित्व में वो शामिल हो जाएगा। और यही चीज हम नेगेटिव एस्पेक्ट में भी देख सकते हैं कि कुछ बुरा हो जाए, कुछ मान लो कभी हमने देखा कि कोई किसी छोटे शिशु के सामने कुछ ऐसे असामाजिक तत्व अपशब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं, वो छोटा शिशु भी उसको अब्जॉर्ब कर लेता है और वो भी उसका इस्तेमाल करने लगता है। शायद अगर वो उसका उम्र बड़ा हो तो वो शायद ये चीज पहचान पाए कि यार ये गलत है, ये गलत चीज है, इसको नहीं बोलना है, ना इसको देखना है, ना सुनना है। लेकिन छोटा शिशु तो इतना नहीं समझ पा रहा है ना, उसको जो दिख रहा है, जैसा दिख रहा है, पॉजिटिव दिख रहा है, पॉजिटिव ऑब्जॉर्व कर रहा है, पॉजिटिव वो ग्रहण कर रहा है, और नेगेटिव दिख रहा है तो नेगेटिव ग्रहण कर रहा है। और इसलिए छोटे शिशु या वह वाला जो एज ग्रुप रहता है उसके पूरे जीवन काल के लिए सबसे ज्यादा संवेदनशील होता है, सबसे ज्यादा क्रिटिकल होता है। यह है अंतिम सिद्धांत विकास का, प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट का। अब इसके अलावा और भी बहुत सारे पार्ट हैं जिसे हम आगे चलकर किसी अन्य वीडियो लेक्चर्स पर देखेंगे। ठीक, उम्मीद है मेरे द्वारा किया गया यह प्रयास आपको पसंद आया होगा और इससे रिलेटेड आपको कोई भी जानकारी चाहिए होगी, कुछ भी चीज आपको इसमें डाउट लगे, पूछ समझ में ना आए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये सब्जेक्ट बहुत ही मजेदार है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है और इसी तरीके से पढ़ा जाना इसका सबसे बेहतर तरीका है। और इस तरीके से अगर पढ़ा जाएगा तो ये दिमाग में चिपक जाएगा, रटना नहीं पड़ेगा। सामान्य तौर पर जब इस विषय को लोग देख रहे होते हैं तो उन्हें लगता है कि अरे यार अजीबोगरीब शब्द है, कैसे इसे रटा जाएगा, कैसे इसे याद किया जाएगा। तो एक्चुअली में रटने का, याद करने का ये विषय है ही नहीं। यह विषय है उन छोटे छोटे बच्चों को देखकर, उन्हें ऑब्जर्व करके ये समझना कि उन्हें क्या जरूरत है और उस जरूरत को पहचान कर उनके लिए वो जरूरत पेश करने का ही ये सब्जेक्ट है। और इसीलिए व्यापम के हर उस एग्जाम में जहां पर आप छोटे शिशुओं से, बच्चों से, किशोर अवस्था के बच्चों से इंटरेक्ट करेंगे, आपको ये सारी चीज पढ़ाई जाती है, एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, एक बार फिर से बता दूं, छात्रावास अधीक्षक की बैच 7 मार्च को Dhara GS लेकर आ रहा है। कोई भी जानकारी चाहिए होगा इस नंबर पर आप कॉल कर लीजिएगा। प्री रजिस्ट्रेशन पर स्पेशल डिस्काउंट है, तो आप वो मौका ना जाया होने दें, आप लाभ ले लें। और 11 तारीख को एक और बैच आएगी सहायक shikshakbharti और shikshakbharti की, और उसके लिए भी आप जानकारी ले सकते हैं। प्री रजिस्ट्रेशन करा के आप स्पेशल डिस्काउंट का लाभ भी ले सकते हैं। तो अगर आपको पढ़ना ही है, एग्जाम देना ही है, तो मैं तो आपको यही कहूंगा कि जल्द से जल्द आप कॉल करके अपना सीट रिजर्व कर लें, ताकि कम कीमत पर अर्ली बर्ड्स होने के नाते आपका एक सीट वहां पर फिक्स हो जाए। तो चलिए फिर उसके बाद अब किसी, अब अगले वीडियो में अन्य टॉपिक के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए take care, good bye and thank you.